नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Smart Kheti Kisani चैनल में और मैं हूं आपका दोस्त गोविंद। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन की सफल खेती के बारे में। ए टू जेड सोयाबीन की पूरी डिटेल में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाला जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो किसान भाई, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात जो रहती है हमें सोयाबीन की बिजाई करने से पहले कि हमें बीजों को बीज उपचार ज़रूर करना चाहिए। अब बात आती है कि हमें बीज उपचार कौन सी दवाइयों से करना चाहिए। तो यहाँ पर जो मैं दवाई बता रहा हूँ, वी एस एफ का जो जलोरा फंगिसाइड आता है उससे आपको बीज उपचार करना है। एक किलो सीड में लगभग दो से तीन एम एल की दर से आपको इसका बीज उपचारित करना है। या फिर आप कर सकते हैं वायर कंपनी की एवरगोल एक्सटेंड, इससे भी आप बीज उपचारित कर सकते हैं। एक किलो सीड में एक से दो एम एल प्रति आपको मिलाना है। इन दोनों दवाइयों में से किसी एक से भी आप बीज उपचारित कर सकते हैं। तो ये तो फंगिसाइड हो गई। अब बात आती है कि हमें इसमें एक इंसेक्टिसाइड का भी उपयोग करना है, क्योंकि मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में तीन कंटेंट के बारे में बताया था, जिसमें से पहला था फंगिसाइड, दूसरा था इंसेक्टिसाइड और तीसरा था राइजोबियम। इन तीनों से आपको बीज उपचार करना है। अब इंसेक्टिसाइड की बात करें तो जो यूपीएल कंपनी की रेनो आती है, ये एक इंसेक्टिसाइड है जिसमें thiamethoxam आता है। इसे आप बीज उपचारित करिए। एक किलो सीड में प्रति दो से तीन एम एल आपको इसका डोज लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले एवरगोल्ड या फिर जलोरा से बीज उपचार कर लीजिए। उसके बाद में आपको यूपीएल की जो रेनो आती है इंसेक्टिसाइड, फिर उससे आपको बीज उपचार करना है। उसके बाद आपको बुआई करनी है। अब आगे हम बात करें इसमें दूसरे टॉपिक पर, तो जो हमें खाद हमें खाद कितनी मात्रा में डालनी चाहिए और कौन-कौन से खाद हमें डालना चाहिए। तो बुआई के समय के बाद जो खाद है डीएपी 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको डालना है। वहीं हम बात करें तो एसएसपी उर्वरक खाद जो दानेदार में आता है उसे 50 किलो प्लस एमओपी पोटास जो आता है उसे 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से हमें डालना है। और इन सब के साथ में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स फर्टिलाइज़र जो आता है उसे 5 किलो ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमें तीनों चारों को मिक्सअप करके हमें डालना है। डालना कैसे है किसान भाइयों, जैसे हम डीएपी यूरिया फूकते हैं, जैसे गेहूं में फूकते हैं, इस प्रकार से हमें पूरे खेत में बिखेर देना है। और किसान भाइयों ध्यान रहे, आप जब बिजाई करें तब बीजों के साथ में डीएपी खाद का उपयोग नहीं करना है। हम आपको पहले भी बता चुके हैं और अभी भी मैं बता रहा हूं कि इसके साथ में आपको डीएपी खाद का उपयोग नहीं करना है बिजाई करते समय। क्या होता है इससे कि जब आप बिजाई करते हैं तो उससे यदि पानी नहीं गिरता है या कुछ होता है तो उसमें के कारण जो हमारे पौधों की जड़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती है। इसके कारण आपको डीएपी का उपयोग नहीं करना है बीजों के साथ में। अब इसके आगे हम बात करें अगले टॉपिक की, तो अगला टॉपिक जो है वो हमें खरपतवार नियंत्रण कैसे करना है। तो किसान भाइयों अधिकतर मेरा तो यही मानना है कि यदि हो सके संभव तो आप इसे खरपतवार जो नियंत्रण है वो लेबर मजदूर से करिए, या फिर आप जो कोलपनी करते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस प्रकार से खरपतवार को नियंत्रण कर सकते हैं आप, उसमें कोलपनी चला सकते हैं। कोलपनी करने में आपके दो फ़ायदे हैं। एक तो पहला क्या है कि जो आपकी मिट्टी है उसका उल्टा पलटी हो जाता है, और दूसरा आप इसमें जब खाद डालते हैं, जब पानी मिलता है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा आपकी फसल को फ़ायदा होता है। और यदि किसान भाई यह भी संभव नहीं हो पा रहा है तो आप इसमें हार्बिसाइड का उपयोग कर सकते हैं सोयाबीन की फसल में। तो हार्बिसाइड में दो प्रकार की दवाइयाँ आती है, मतलब होती है प्री इमरजेंट हार्बिसाइड और दूसरी पोस्ट इमरजेंट हार्बिसाइड होती है। अब बात करें प्री इमरजेंट हार्बिसाइड की, तो क्या होता है किसान भाइयों, जैसे कि आपने बिजाई की सोयाबीन की, तो आप दो से तीन घंटे बाद इस दवाई का स्प्रे कर सकते हैं। अब बात आती है कि कौन सी दवाई का स्प्रे कर सकते हैं, तो इसमें आती है एक बीएसएफ कंपनी की जो बेलर बत्तीस आती है, उसका उपयोग कर सकते हैं आप, जिसके अंदर पेंडामेथिन और एमोजाथाइफर का जो कॉम्बिनेशन आता है। एक लीटर की जो बोतल आती है उसे आप 200 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर देना है। और एक और आता है जो स्ट्रोग्राम आता है, जिसका केमिकल की बात करें तो उसके अंदर डिक्लोसुलम चौरासी परसेंट डब्ल्यू डी जी के साथ में आता है। और यदि किसान भाइयों आप बुवाई के बाद में प्री एमरजेंट हार्बिसाइड का छिड़काव नहीं कर पाए तो फिर आप जब आपकी फसल सोयाबीन की जो है वो दो से तीन पत्ती की होती है और आपकी जो खरपतवार होती है वो तीन से चार पत्ती की होती है, तो हमको पोस्ट एमरजेंट हार्बिसाइड का उपयोग करना चाहिए या छिड़काव करना चाहिए। तो जब भी हम पोस्ट एमरजेंट हार्बिसाइड का छिड़काव कर रहे हैं उस समय हमें ध्यान रखना है कि हमारी फसल मतलब ज़मीन में नमी होनी चाहिए, तभी हम इसका उपयोग करें। तो जैसे हम बात करें पोस्ट एमरजेंट हार्बिसाइड की, तो जैसे अडामा कंपनी की एग्रिल है, सिजेंटा कंपनी की फुजीफ्लेक्स है, पटेला है, बीएसएफ कंपनी की ओडिसी है, अडामा कंपनी की साकेत है। तो इन सब दवाइयों में से किसी एक का स्प्रे कर कर आप अपनी खरपतवार जो है सोयाबीन की उसे आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। अब बात आती है कि हमें सोयाबीन को कितने इंची पर बिजाई करनी चाहिए, मतलब कि हमें कितने इंची पर बोना चाहिए, बारह इंची, चौदह इंची या सोलह इंची पर। तो मेरे हिसाब से तो जो सोलह इंची पर बिजाई करते हैं वो काफ़ी किसान भाई बहुत अच्छी उसकी उत्पादन लेते हैं। उसमें क्या होता है कि पौधे की टर्लिंग अच्छी होती है, उसके फुटाव अच्छा होता है, उसमें शाखाएँ अच्छी निकलती है और आसानी से उसकी खरपतवार जो है वो कंट्रोल भी हो जाती है, जिससे कि हम कोलपनी से कंट्रोल कर सकते हैं। और अब बात आती है कि हमें बीज क्या लेना प्रति एकड़। तो किसान भाइयों बीज का तो ऐसा है कि 30 से 35 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बिजाई करनी है। यदि आप 16 इंची पर बिजाई कर रहे हैं तो क्या होगा, जितनी पौधे की डिस्टेंस होगी उतनी अच्छी आपकी फसल आएगी। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने किसान भाइयों में शेयर करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत जल्द हम नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलने वाले हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।